पूरा यादो आये थे बिहार में उन्होंने भारती जनता पार्टी के एक एमपी के कारियाले से पच्छास ठख के रखी गई इंबुलेंस से परदा हटा दिया हाई हाई इस गुना हमें विचारा आज जेल चला गया ये सरकार और इस में बैठे हुए इनके मुखिया इत्रे बेशरम लोग हैं हमने आज तक एक ही बात सुनी थी और देखी थी कि आपदा की घड़ी में एक दूसरे के बहरी भी एक दूसरे को छती ने पहुंचाते बार के समय जब बार का पानी बरता है तो किसी चटान पर किसी ब्रिक्ष पर किसी दिवाल पर चड़ के साप भी छुप जाता है चुहा भी छुप जाता है उसी पर बाज भी बैठ जाता है उसी पर चड़िये भी बैठ सी होती है उसी पर मनुष भी होता है कोई किसी को नह दस्ता ये पहली बार नया फार्मूला भारत में दिया गया कि आपदा को उसर बनाओ और आपदा को उसर बना दिया गया दिली के तिहार जेल में बंद पुरुसांसर सहाब उद्दीन सहाब को करोना के नाम पर और भेज करके हास्पिटल में और इस तरह से ब्यवस्ता दी ग एम्स से आएंगे और अपना इलाज करा के सकुषल एम्स वापस लोड़ जाएंगे और शहाब उद्दीन शहाब उद्दीन को दीन देयाल उपाधिया हस्पिटल भेजा जाएगा जहां वेंटीलेटर की सुविधा भी उन्हें नदी जा सके अभी आजम खाके जान के लाले पड़े हुए हैं लाया गया है उठा करके लखड़ू और ताना बाना जैसा बनाया जा रहा है मुझे लगता अब जादा समय नहीं लगना है उनके लिए भी सारी योजराएं लगता है पहले से प्लान कर ली गई है लेकिन इस हुकूमत से बड़ी भी कोई हुकूमत है और कोई हाकिम है इन पापों का हिसाब जो दुनिया में लोग अभी नहीं ले पा रहे हैं उसका हिसाब वो लेगा और ये जो पाप इस आपदा की घड़ी में अपने विरोधियों के लिए जो तमाम कठिनाईया पैदा करके उनके साथ उनके जीवन तक की समाप्त कर देने की साजिस करके और जो जन्ता के उपर हो रहे अत्याचार है जो आपदा के कारण अपनी कमिया है उसको छुपाने के लिए मूल मुद्दे से ध्यान हटाने के लिए किस किस तरह की पागलपन की बात कही जा रही है जहां छुट्टा मवेशी रखे जाएंगे वहां थर्मामीटर रखा जाएगा कि उनका आकसीजन ना पा जाए उनका स्वास चेक किया जाए जहां इनसान मर रहा आकसीजन के बगर उस इंसान को आक्सीजन मुहया हो उसको वेंटीलेटर की सुविधा दे दी जाए उस मरने वालों की सही संखिया तो कम से कम बता दी जाए कुछ नहीं इतनी बड़ी बेईमानी तो साइद सुरिष्टी के रचाइता दे भी कभी नहीं सोचा होगा कि ऐसे लोग भी बढ़ जाएंगे जो विपत्ती काल कोली अपने लिए आउसर बना लेंगे कि इस आउसर से अपने विरोधियों को